आ, तो एक क्वेश्चन कर लेते हैं, पेंडिंग था हमारा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम फटाफट से कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, करेक्ट। और <clears throat> क्या दे रखा है नहीं दे रखा है ये देख लेते हैं। और हाँ, कुछ लॉकडाउन लगा हुआ है तो इसलिए मैं ये रिकॉर्डिंग क्लास डाल रहा हूँ। बाकी मैंने क्लास में भी क्वेश्चंस कराना ही कराना था, और जो कि जैसे मैंने बोला था नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा, बट, अ, दिल्ली के अंदर पता ही है लॉकडाउन क्या इशू नहीं है, लेकिन मैं फिर जो खाली टाइम था मैं रिकॉर्ड करके फिर डाल रहा हूँ, सिंपल सी बात है। चलिए सर <clears throat> देखते हैं, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं ना। पहले क्वेश्चन में क्या कहता है, एक कंपनी है नीड्स ट्वेल्व लाख, इसको बारह लाख रुपए की जरूरत है, इंस्टॉल और new factory, expected earning EBIT, यानी क्वेश्चन में ईबीआईटी दे दिया और दैट इज है आपका ईबीआईटी दो लाख, ठीक है। और the company has object maximise the earning per share, यानी चाहती है कंपनी कि हमारा जो ईपीएस आए वो सबसे ज्यादा ज्यादा आए, और उसके लिए फिर प्लान बताएगी। It consider possibility issue equity share plus rising डेप्ट। अब कहता है कि भैया इसके पास ऑप्शन है कि वो इक्विटी शेयर और प्लस डेप्ट कर ले, ठीक है ना। It considering that possibility of issue equity share plus remaining डेप्ट ऑफ दो लाख, यानी पहली बात कहता है आपको जरूरत कितने की है, बारह लाख, और रिमेनिंग डेप्ट ऑफ दो लाख का मतलब हो गया पहला प्लान में दो लाख रुपए का डेट हो गया, तो सर इक्विटी कितने हो गए सर, दस लाख हो गया, ये प्लान वन हो गया। या फिर छह लाख वाला कर लो, तो दूसरा प्लान क्या हो गया सर कि आपका छह लाख का तो डेट हो गया है ना, और इक्विटी कितने हो गए सर दूसरे प्लान के अंदर छह लाख हो गए। समझो इसको, ठीक है ना। ये डेट का हिस्सा दे रखा है और आपको पता है कि आपके पास टोटल बारह लाख है, और अगर मैं इसमें से डेट का हिस्सा दे दूं तो बाकी इक्विटी बनेगा। तीसरे में कहता है कि दस लाख रुपए का डेट होगा, तो तीसरे प्लान में देखा जाए थर्ड में तो क्या बनेगा, डेट यानी डिबेंचर आपका हो जाएगा दस लाख का, तो इक्विटी कितने बनेंगे, बारह लाख था ना, तो दो लाख ही बनने वाले हैं। क्लियर। इसके बाद देखते हैं, the current market price of shares will be forty and drop to twenty five if borrow exceed the seven fifty. कहता है जो हमारा शेयर्स का प्राइस है ना, ईपीएस निकालने के लिए या फिर हमें शेयर्स का प्राइस निकालने के लिए नंबर से डिवाइड करना होगा। कहता है अगर हमने साढ़े सात लाख रुपए से ज्यादा का अगर कर्जा लिया तो हमारा शेयर्स का प्राइस ही रिड्यूस हो जाएगा। और आप देखो शेयर साढ़े सात लाख रुपए से ज्यादा सिर्फ थर्ड वाले केस में जा रहा है हमारा, ठीक है ना। यानी ये थर्ड वाले केस में दस लाख का डेट है, उससे पहले तो छह लाख का ही डेट है, उससे पहले दो का ही है, तो इसके अंदर मार्केट प्राइस कुछ और होगा। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ मार्केट प्राइस जो शेयर्स का होने वाला है वो होने वाला है पच्चीस, और इन दोनों केसेस के अंदर मार्केट प्राइस जो होने वाला है दैट इज होने वाला है फोर्टी शेयर, जो डिवाइड करने के लिए रहेंगे।
The cost of borrowing under, कहता है अगर आपने ढाई लाख रुपए तक कर्जा लिया तो आपको कर्जा पड़ेगा दस परसेंट, लेकिन आपने अगर छह पच्चीस तक लिया तो आपका कर्जा हो जाएगा चौदह परसेंट, और अगर आपने दस लाख रुपए तक लिया छह पच्चीस से ऊपर तो आपका जो इंटरेस्ट का रेट होगा वो होगा सिक्सटीन परसेंट, ठीक है। Assume that, assume that tax rate is fifty percent, आपको टैक्स रेट दे रखा है fifty percent, EPS under the different option, तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है, ध्यान रखिएगा। तो मैं ये तीनों ऑप्शन बना देता हूँ आपके लिए, है कि नहीं। और यहाँ पे मेनली मैं ये क्वेश्चन पता क्यों करा रहा हूँ, ये जो बीच में दे रखा है ना पॉइंट, सिर्फ इसलिए। चलिए option number one, option number two, option number three, तीन ऑप्शन है ना हमारे पास। अगर ऑप्शन नंबर वन की बात करें तो इक्विटी शेयर कैपिटल भी है, मैं लिख देता हूं, और डेट है। डेट कितने परसेंट, अलग अलग परसेंटेज है तो उसमें सिर्फ डेट लिख देता हूं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन के अंदर इक्विटी कितने हैं सर, दस लाख, और डेट कितने हैं, दो लाख। तीन में क्या है, दो लाख, छह लाख और छह लाख दो में, ठीक है। और तीन में क्या है हमारा, इक्विटी दो लाख और डेट कितने हैं, दस लाख। ये मैंने समझाने के लिए यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। बाकी बात बाकी क्वेश्चन जो स्टार्ट होगा वो होगा ईबीआईटी से हमारा। तो नाउ here EBIT ले लो सर। ईबीआईटी कितना है, सभी क्वेश्चंस में एक्सपेक्टेड बता दिया उसने, अर्न करना चाहती है कितने, दो लाख, तो तीनों केसेस में अर्न करेगी दो लाख, दो लाख, दो लाख, करेक्ट। माइनस क्या करोगे सबसे पहले इसमें से इंटरेस्ट, फर्स्ट वाले केस का, देखो मैं यहीं पे कर देता हूं, case number one, case number one में कितने का लोन है, दो लाख का। अब दो लाख तक अगर लोन हुआ तो क्या, कौन सा रेट लगेगा, दस परसेंट, तो यहाँ पे लगेगा दो लाख का सिर्फ दस percent, that is twenty thousand. Second case कहता है छह लाख का लोन है, कहता है कि दो ढाई लाख से ऊपर लेकिन छह पच्चीस से कम हुआ तो चौदह परसेंट, लोन छह लाख का है तो इस कैटेगरी में आ गया, दैट इज फोर्टीन परसेंट। ये कितने हो जाएगा सेकंड के लिए, छह लाख चौदह, एटी फोर थाउजेंड। तीसरे केस का भी निकाल देता हूं यहाँ पे, दस लाख है तो दस लाख का लोन था, तो दस लाख के लोन के केस में कैटेगरी कौन सा आ जाएगा, ये वाला, क्योंकि छह पच्चीस से ऊपर है ना, सिक्स ट्वेंटी फाइव से ऊपर, तो कितना आ जाएंगे सिक्सटीन परसेंट। ये लीजिए सिक्सटीन परसेंट, तो ये सिक्सटीन परसेंट आ जाएगा वन सिक्सटी।
मैंने सिर्फ समझाने के लिखा है, आपको जरूरत नहीं है कि इतना डिटेलिंग लिखने का, आप सिंपल लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आ जाएगा हमारा ई बी टी बिफोर टैक्स आ जाएगा, दैट इज आ जाएगा 180, 84 माइनस करेंगे 2 लाख में से 1,16,000, ये माइनस करोगे तो 40,000, ठीक है ना। अब यहाँ पे टैक्स क्या है, टैक्स 50% है तो माइनस कर दो टैक्स 50% यानी 90,000, 50% 1,16,000 डिवाइडेड बाई 2, 58,000 और यहाँ 20,000। चलिए अब आफ्टर टैक्स यानी profit for equity share holder आ जाएगा, ये 90, 50% माइनस करने का सेम ही आएगा 58 और 20,000। अब आती है बात, ये आ गया हमारा earning for equity share holder, earning क्योंकि प्रेफरेंस शेयर है नहीं, इक्विटी, ठीक है। अब नंबर ऑफ शेयर्स निकालने की बात है। अब यहाँ बहुत सारे बच्चे परेशान हो सकते हैं नंबर ऑफ शेयर्स निकालने में। तो देखिए सबसे पहले इक्विटी कितना है, कहता है कि अब मैंने ये भी अमाउंट लिख दिया कि यहाँ पे मार्केट प्राइस क्या होगा 25 और उधर क्या होगा 40। तो यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स अगर मैं यहाँ निकाल या यहीं पे मैं लिख दूं तो इस वाले को जैसे हमारा इक्विटी शेयर है ना, ये, ये इक्विटी शेयर है, तो इस वाले केस में, पहले वाले केस में तो हमें 40 से डिवाइड करना होगा, इस वाले केस में भी हमें किससे डिवाइड करना होगा 40 से। लेकिन थर्ड केस में चूंकि लोन ज़्यादा हो गया तो रेट कम हो जाएगा, तो इसको डिवाइड करना पड़ेगा हमें 25 से, ठीक है ना। तो नंबर मैं डायरेक्टली निकाल रहा हूँ, तो 10 लाख डिवाइडेड बाई 40, तो नंबर आ गया 25,000। कैसे आया सर, मैं यहाँ लिख देता हूँ 10 लाख डिवाइडेड बाई 40। इसके बाद 6 लाख डिवाइडेड बाय 6 लाख डिवाइडेड बाई फिर से 40, 15,000। उसके बाद 20,000 डिवाइडेड बाई 25, सॉरी 2 लाख डिवाइडेड बाई 25, 8,000। अब इनको डिवाइड करो, ईपीएस आ जाएगा। सर क्या है ईपीएस आएगा 90,000 डिवाइडेड बाई 25,000, 3.6 आ गया। यहाँ पे ईपीएस क्या आएगा 58,000 डिवाइडेड बाई 15,000, 3.86, ये ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे क्या आ गया 20,000 डिवाइडेड बाई 8,000, 2.5।
तो सर कौन सा बेस्ट है? बेस्ट पूछा गया तो जहाँ सबसे मिनिमम एक मैक्सिमम आएगा तो ये वाला हमारा पॉइंट क्या हो जाएगा, बेस्ट। तो एक क्वेश्चन ये था जो कि मैंने नेक्स्ट क्लास में बोला था, तो आज तो रिकॉर्डेड क्लास अपलोड हो रही है तो होपफुली आपको ये क्लियर हो गया होगा। इसी तरीके से कुछ और भी क्वेश्चंस हम करके, मैं हर एक क्वेश्चन का एक एक वीडियो डाल रहा हूँ ताकि आप इजीली कर पाओ, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए। और हाँ, मैं मंडे टेस्ट कंडक्ट कर रहा हूँ आप सभी का रात में, अप्रॉक्स शाम को छः बजे का टेस्ट रहेगा हमारा, और सामने आपका जो डिस्प्ले कर दिया जाएगा टेस्ट, और उसके अकॉर्डिंग सारा का सारा टेस्ट हो जाएगा, ठीक है। मंडे शाम को छः बजे का टेस्ट मैं रख देता हूँ, छः से सात बजे का, क्लियर। चलिए आप इसको एक बार नोट कर लीजिए।